लोग फ्रेंड्स है गुड मारिंग व्रिवन और मेरी आवाज आप लोगों तक हारी होगी है अब लोगों नहीं जैसे कि आप लोगों पता है कि सीरीज शुरू कर रखी है सियार पीसी का और सियार पीसी के दटेन क्वेश्चन शो में अब जो हम लोग डिसकस कर रहे हैं एक अनुक्त कॉंपरेटिव स्टेडी करेंगे और वो हम लोग करते चलेंगे शीख है जो बिना कोई समय कमाए हम लोग सीधिये मुद्द की बात करते हैं और लेते हैं आज का फरस्क्रीस कोस्टियन और यह है फर्स्ट कोस्टियन कोस्टियन नंबर टू डवल वन तो फर्सक् पुलिस ऑफिसर लाएगा ब्रिंग एन एरेस्टेड परसन को कोट के सामने लाएगा कोट के सामने प्रोड्यूस करेगा प्रस्तूत करेगा बिदाउट एनी डिले तो यह जो प्रोवीजन है CRPC के किस सेक्षन में दिया गया है तो यह जो कोश्चन आपके सामने हैं इस कोश्चन के मैं दो अंसर सापको बताने वाला हूँ एक CRPC के कॉर्डिंग भी आपको बताऊंगा और दूसरा BNSSS जो 2023 है उसके कॉर्डिंग भी आपको शेर करूंगा ताकि आपको एक कॉम्परिटिव स्टडी मिल सके तो यहां पर जब पुलिस ऑफिसर किसी व्यक्ति को एरेस्ट करता है तो उसको कोर्ट में बिना डिले के लाना होता है यह जो प्रोवीजन आपको मिलेगा वो प्रोवीजन मिलेगा सेक्शन नंबर 76 CRPC के अंदर तो सेक्शन सेवन्टिसिक यह हमारा सेवन्टिसिक्स जो है CRPC का प्रोवीजन है ओके नाव अगर हम लोग यहां पर देखे तो यह देखिए सेक्शन सेवन्टिसिक्स में बहुत किलिए लिए मेंशन है बिदाउट अननेसेसरी डिले ब्रिंग दा परसन एरेस्टेड बिफोर दा गोट बिफोर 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 चलना क्योंकि इसका होना लागू होना तय है और मॉस्ट हंडेड़ बन परसेंट सो बीनेसेस 2023 का सेक्शन सेवन्टी एट और सी आर पीसी का सेक्शन हो गया सेवन्टी सिक्स तो आप क्या कर लोगे यहां जो है कि पुलिस ऑफिसर करेगा बिना डिले के कोर्ट में प्रोड पुलिस प्रणिक्तों ईसकात कि यहां सेवन्टी आरंचे सवता हैं ते है निस्ट आपकल कर दो कुछंकि यहां सेवन्टी और संड़्मी नंप्रोर क्यों इसक्ती आक्राइब के एक्तिचाल आप कहते हैं जिएस अप्रेट प्रेट तो पहले बता दो यह जो question पूछे जा रहे हैं यह प्रोक्लामेशन क्या होता है attachment क्या होता यह BNSS और CRPC दोनों में common है यहां पर बहुत सारे provisions जिट्टो आपको मिल जाएंगे तो यहां पर पूछा गया है period of limitation तो अगर मैं आपको period of limitation की बात करूँ तो period of limitation जो होती है one year की होती है अगर किसी दूसरे व्यक्ति का property attachment में चला गया तो कोई व्यक्ति accused का property का attachment होना था लेकिन किसी दूसरे व्यक्ति की property attached हो गई तो वो अपने right और claim का दावा कर सकता है अपने rights established कर सकता है in respect of that property in dispute within one year तो यहां पर जो option होगा यहां देखे option है one year और इसका जो connected portion है यानि जो section है वो है section 84 का subsection 4 अब यह portion आपको मिल रहा है section 84 का subsection 4 यह है हमार CRPC की recording अगर इसी provision को same हम लोग देखेंगे तो same one year का ही provision मिलता है same one year का ही time limitation मिलता है वो है section 87 का 4 बहुत आसान है यहां पर भी 4 है यहां पर 4 है बस 84 की जगह पर 87 आपको ध्यान में रखना पड़ेगा तो यहां पर हमारे लिए क्या हो जाएगा यहां हमारे लिए हो अब चोटी-चोटी बाते में जो कहता रहता हूं वह भी आप लोग यहां पर देख सकते हैं ऐसे फूर इसे फॉर परटी टर्म कर सकते हैं वहां से अगर आप चाहे तो जोइन कर सकते हैं इन डेफ्थ क्लासे जिसमें आपको जैसे बता रहा हूं वह वाते हैं हमारा नेक्स्ट कोस्टिन के पीछे टू बन थ्री अंडर सेक्षिन इसलिए बार बार रिपीट भी होता रहा है तो वारंट आफ एरेस्ट पूरे हिंदुस्तान में यानि किसी जगह पर लीजह हिंदुस्तान में कहीं भी हो सकता है आट एनिपलेस इन इंडिया एक्षिन इंडिया एक्षे स्वेंट आपको भी एन स समय मिलेगा बीन एसस के सिमटी नैड में मिलेगा कि जो ऺएस्ट वारिंट पूरे हिंदुस्तान में कहें भी जिक्यूट किया जा सकता है कुछ नहीं करना बहुत ही सिंपल सा पॉइंत है हूं लेक्ष्ट कोश्चेश्चन करें नंबर 214 वाट ड़िदे expiration, transit, remand denote, वह ही transit, remand, शब्द का मतलब क्या होता है, यहाँ simple सा question पूछा गया है, निवह transit, remand, transit का मतलब हुता रास्ता, मतलब हम रास्ते में चल रहे हैं, याई कि हम चल रहे हैं, यानि बोलता है जयात्रा, जैरनी, अीस ताइब की सेंस में स्ब्राइब अगर हम चांग घिन विन olm पर मतलब यहां पर दिया गया है अगर हम इसको देखे तो should को पुलिस एक स्टेट से दूसरे तेट कि तरफ जब लेके जाती है तब उसको हम कहते हैं transit remand अगर आप याद कीजिए विकास दूबे जिसका इंकाउंटर कर दिया उपे पुलिस ने जितना बड़ा एलिगेशन लगा था गाली पलट गई बाकी जो कहाने थे वह आप देखी चुके हैं तो वह ही यहाँ पर क्या था वो transit ट्रांजिट रिमांड नाओ डट इस ट्रांजिट रिमांड ओके चलिए नाओ नेक्स्ट के तरफ बढ़ते हैं 215 अंडर विच सेक्शन ऑफ सी यार पीसी पर्सन हूँ इज अवाइडिंग एग्जिक्यूशन ऑफ ए वारंट में बी प्रोक्लेम्ड ऑफ एफसकोंडर लिख तो मामला है आपको पहले मोता है प्रोक्लामिशन येटाच्मंट वाले पार्ट से हैं और इसमें हमारा सीधा सा पार्ट बनता है 82-83 का यहाँ पर प्रोवीजन मिलेगा वो 82 का पार्ट मिलता है पहले 82 में प्रोक्लामेशन पर 83 में अटाचमेंट जो कनेक्टेट प्रोवीजन है वो देखिए यहाँ पर C-RPC का सेक्शन है 82 उसका है सब सेक्षन 1 अगर यही बात यही attachment proclamation वाली बात जो है यह बी एनसेस में भी मिलेगी और बी एनसेस में मिलेगी तो आपको मिलेगी section 84 के subsection 1 तो देखो यहां पर जो question पूछा गया है कि proclaimed of sconder या proclaimed offender कि section के अंदर होगा तो यहां पर हो गया 82 का subsection 1 और बी एनसेस में हो गया 84 का subsection 1 याद रिखेगा 84 का subsection 1 और वाधर 82 का subsection 1 okay now आगे चलते है next question की तरफ कि कि अवैलिड उक्लामेशन अंडर सेक्शन 82 ऑफ दी सी यार पीसी 1973 रिक्वार्स थ्यान जेखीगा वालेड प्रोक्लामेशन वालेड प्रोक्लामेशन प्रोक्लामेशन और अटाच्चमेंट से फिर यह कोश्चन है वालेड प्रोक्लामेशन अंडर सेक्शन 82 बेरासी तेरासी एटी टू नाओ इसमें क्या-क्या चीज़े चाहिए तो पहला प्रोक्लामेशन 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 प्रोक्लामे क्या होता है कि बिलेबलवारंट जाई किया जाता है जब भी परmermor नहीं करता है कोट में तब लेकिन प्रइस को पकड़ कर नहीं लाती या बच के छिप करके भाग जाता है वो नहीं आता है कोट पूलिस के हाथ में तब उस केस में क्या होता है attachment तो यह जो पूरा प्रोसीजर आपको मिलेगा यह मिलेगा 82 83 के अंदर पूरा डीटेल से प्रोसीजर मिलेगा तो यह प्रोक्लामेशन की पीछे का पर्पस क्या है प्रोक्लेम्ड करने का मतलब है उद्गोशना करते था कि लोगों को पता चल सके कि वह बहागा हुका है तो वो जहां रहता है जो परसन ह 106 00 psychology लिमिल रहा है जो पुलिस के मिलेठोश नहीं हो लिखा तो victim जहा रहता है वहां पर नहीं चीपकाया जाता है यह तो हमें किसको लाना है हमें तो accused को लाना आए victim को नहीं लाना हैver number c इफ पास्ट बाइडी सेशन जज़द a copy of the Proclamation should be affixed to conspicuous part of the high court ये high court में trial चलता ही नहीं है सो high court में trial चलने का exceptional काईचनल के सब्सक्राइब की कितना 474 आब यहां पर कहते हैं कि हाइफ कोश्पिक्वस पार्ट में ताउन और विलेज वेर दाख्राइंग वाज कमड़ेट दी अंसर इस नो यहां पर क्या हो जाएगा ओप्शन नंबर यह आपका सही है और इसमें सेक्शन इकौन सा प्रोविजन लगेगा अगें 82 का सब सेक्शन वन तो फिर अगर सियार पीसे का इटी टू का सब सेक्शन व प्रोक्लामेशन शाल भी पॉब्लिस्ट अज फॉलो इट शाल भी पॉब्लिक लीट इन सम कॉंस्पिक्वस प्लेस ऑफ टाउन और विलेज इन विच सच पर्शन और डिनली डिसाइड तो 84 का सब सेक्शन यहां पर तू होना चाहिए ठीक है 84 का सब सेक्शन टू ओके लोग अगले कोश्चन के तरफ आते हैं सेक्शन हमारा है 217 अंडर सेक्शन 83 सब सेक्शन 1 क्लॉज ए ओफ दी सी आरपी सी दा कोर्ट में ओर यहां 83 आ गया 83 आ गया मतलब अटैच्वंट के प्रोसेस पर अल्मोंस्ट आ चुके हैं हम लोग तो नाओ क्या होता है प्रोक्लामेशन फार परसन एपसकोंडिंग बिफोर अटाचिंग प्रोपर्टी यानि अटैचमेंट करने के पहले जो परसन एपसकोंड कर गया उसका प्रोक्लामेशन यहां पर तीसरा ओप्शन कहता है प्रोक्लामेशन एटाचमेंट साइमल्टेनियसली तो प्रोक्लामेशन और अटाचमेंट साइमल्टेनियसली यहां पर होगा नाव प्रोक्लामेशन और टैच्मेंट बाइ सेपरेट ओडर नहीं यह जो आप्शन दिया हुए मतलब मैं बहुत सिंपल बता रहा हूं इसमें सेक्षन के अंदर जो बात लिखी गई है यह बस उसी को हमें हैं पर फाइंड आउट करना है अपना एक्स्ट्रा दिमाग नहीं इसको ध्यान से देख लेते हैं और इसके वाला यहां पर देखे बी एनसेस में 85 का सब सेक्षन वन सेम प्रोविजन यहां आपको मिलेगा यहां देखिए 85 का सब सेक्षन वन सोटीफाइब में मिल जाएगा इट में ऑडर दी अटाच्मेंट आप प्रोपर्टी साइमल्ट इसली बिद इस्व ऑफ दे प्रोक्लामेशन तो दाओ CRPC में 83 सब सेक्षन वन और यहां पर यहां लिख देता हूं मैं CRPC 83 1 और BNSS में 85 1 इसमें कुछ नहीं है बहुत सिम्पल सा पॉइंट दिया हुआ है एक वर मैं आपको डिसकस करके दिखा देता हूं देखिए 85 सी बताता हूं BNSS सी बता देता हूं the court issuing a proclamation under section 84 यहां पर जो proclamation issue होता है वो under section 84 होता है BNSS के recording और regions to be recorded in writing at any time after the issue of the proclamation याद रखेगा after the issue of the proclamation तो पहले proclamation होगा पहले गोसना होती है कि भाईया यह भाग गया तो जब भाग गया यह गोसना कर दिया तब उसके बाद process किसका करेंगे attachment का तब क्या कर रहा है after the issue of the proclamation order the attachment of any property movable या immovable होगा और both belonging to the proclaimed person किसका proclaimed person का movable और immoval property होगा उसके attachment की बात करते हैं section 85 subsection 1 BNSS में यही same provision आप जाके देखोगे तो 83 में आपको मिलने वाला है यहाँ पर the court of issue the court issuing a proclamation under section 82 may for regions to be recorded in writing at any time after the issue of the proclamation तो क्या लिखा है after the issue of the proclamation order the attachment of any property तो पहले हमेशा याद रखिए proclamation पहले होगा और उसके बाद ही attachment होता है यह यहाँ पर है किसी किसी सूरत में दोनों चीजे साथ में होती हैं तो साथ में कब हो सकती हैं अगर यह वाला प्रोविजन सामने निकल के आया तब याने कि यदि कोर्ट नवें कोई एफटेफिट ला करके पार्टी ने शोक कर दिया प्रोसिके उसर ने एफटेफिट दे दिया या अदर्वाइज कि जिस बंदे को आप क्या कर रहे हो पहले प्रोक्लामेशन कर रहे हो फिर आप टैचिमेंट करोगे प्रोक्लामेशन करने के बाद हो सकता है कि वह अपनी प्रोपर्टी को बेच दे डिस्पोज ओफ कर दे अपने नाम से हटा दे अपने प्रोपर्टी का कोर्ट की लोकल जरिस्टिक्शन से रिमूव करने वाला है तो अगर ये दोनों में से कोई एक भी नौबत आ गई तो इसकेस में कोड चाहे तो ऐटाच्मेंट का जो ऑर्डर प्रोक्लामेशन के साथ कर सकती है यही इस क्वेशन का में थीम था तो इसलिए यहां पर यह पॉइंट मेंशन किया गया है और यह पर इन्हों ने प्रोवीजन में से घली लिखके दिया है ना इसको ध्यान में रखना है अपने को यह CRPC का है में 85 सबसेक्शन 1 के लिए नाव नेक्स्ट आगे बढ़ने से पहले मैं फिर एक बात आप लोगों को याद दिलाओ कि एको CRPC अगर आपने ठीक से पढ़ रखी है तो यह चीज़े बहुत जल्दी आप कमांड पर अभी अगर CRPC कोई टॉपिक कोई सेक्शन कुछ डाउट से तो आप जाओ आप सीधा जाकर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ वहां पर आपको लिंक मिलेगा वहां CRPC की कुर्स मिलेगी 373 वीडियो जो आपको जरूद की लगे आप वहां एट विच वन अफ दी फॉलॉइंग ग्रूप ऑफ सेक्शन्स ओफ सी यार पीसी डिल्स वेथ पूरा का पूरा एक कंप्लीट बोलते रहे पाकेज पूछ रहा है कि यह बताओ प्रोक्लामेशन और अटैच्मेंट का जो पार्ट है CRPC में कहां से कहां तक के बीच में CRPC में हमारा है यही रहा 82 प्रोक्लामेशन और अटैच्मेंट और कहां तक गया 82 से 86 यानि याद रखिए कुछ नहीं करना है प्रोक्लामेशन अटैच्मेंट जहां से शुरू होता है और अदर रूल्स जो शुरू होता उसके बीच में अब यही बात अगर हम लोग देखे कि इसके बीच में यहां पर तो मैं इसको भी आपको दिखाता हूं यही रहा इसके पर ही मैं ले लेता हूं से 84 से 89 84 से 89 इसमें BNSS 2023 2023 और अगर हम लोग यहां जाएंगे तो यहां है 82 से 86 किलर ना चलिए अब यहां पर हमारा जो ऑप्शन होगा तो इससाब से CRPC में यह मिलेगा और हमारा इसमें 84 से 89 ओके कमाँ लिस्ट हम लोग नेक्स्ट कोश्चन पर आते हैं 219 विच ऑफ दी फॉलोइंग इच करेक्ट स्टेटमेंट ऑफ लॉड एजपर सेक्शन 82 और 83 ऑफ दी सी यार पीसी कहता कि विच अफ दी फॉलोइंग इच करेक्ट स्टेटमेंट जोंड ना है में सही वाली इसका मतलब इसमें 24 में से 1 गलाथ 03 में 07 में से कोई एक स्टेटमेंट गलत होगा और चार में सै कोई एक गलत होगा च भॉलाथ अब यहां पर कहिねぇ हमें क्या दूबना है करेक्ट कहहरहा है कि court अगर चाहे तो order जो है attachment का दे सकती है उस accused person को बिना proclaimed declare किये हुए ऐसा नहीं हो सकता है 82 के अंदर ही मैंने जस्ट दिखाया पहले proclamation फिर attachment तो यह option गलत है दूसरा the court may order attachment of property of a person after publication of a written proclamation under section 82 requiring him to appear before it तो यहाँ पर किलर है कि court जो है दे सकती है आदेश attachment का लेकिन कब देगी after यहाँ पर क्या था before नहीं होगा after होगा या साथ में होगा याद रिखिएगा after होता है या साथ में होता है the court may order attachment of property of a person regardless of whether or not he has been declared proclaimed offender यह तो पुरा ही गलत है क्योंकि इसमें कह रहा है कि भी है अगर proclaimed करो ना करो उससे कोई फरक नहीं पड़ता सीधे हम क्या कर देंगे attachment का order पास कर देंगे तो बिल्कुल ही गलत order हो जाएगा यहाँ पर हमारे लिए सही option क्या बनेगा बी और यह हमारे लिए कहां से निकल के आ रहा है section 83 और इसमें कहां मिलेगा सब section 1 किसमें CRPC 1973 में section number 83 का 1 यहाँ पर देखे बोल्ड भी है italic भी है at any time after the issue of the proclamation order the attachment of any property now BNSS में आप देखोगे यही यहाँ पर है at any time after the issue of the proclamation order the attachment of any property after ही मिलने वाला है आपको यहाँ dot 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 लिखा है इसका मतलब आप चाहिए समझना यह complete नहीं है इसके आगे भी है जो relevant portion है वो मैंने यहाँ पर आप लोगों के लिए रख दिया है ओके तो section 83 sub section 1 CRPC में section 85 sub section 1 BNSS 2023 में चलिए आगे बढ़ते हैं next question question number 220 अगर आप लोगों को चीजे समझ में आती हैं आपको लगता है कि यह मिहनत है आपको लगता है कि आपका concept killer होता है तो आप इसको like करो subscribe करो channel को okay now अब आते हैं question number 2220 वर penalty for और इसमें पता है आपको दटेन क्वेश्चन सो है इसमें मतलब दसी question है आगर आप देखोगे तो आई तिंक यह 18 होगा यह 18 हमारा process है तो इसमें अगर हमने 18 भी कर लिए 18 into 10 हमने लगवाग 180 लगवाग क्या 180 questions CRPC के और BNSS के साथ हमने इसक इसमें आता ही रहता है आप लोगों के लिए सो अपना कुछो concept है CRPC का पक्का कर लो गर नहीं भी है पक्का तो कर लो सारे है इसमें ADJ CJ सब है APO सारे है CBI का है All India Bar Council है इनुवर्सिटी जो भी आपको कहीं भी CRPC का कच्रा वाला question कहीं भी कच्छा मिन्स कहीं भी कुछ में फ CRPC का कहीं भी किसी भी स्टेट में कैसा भी question किसी भी उनिवर्सिटी में पूछा गया होगा APO में किसी भी जगह पर वो आपको यहां पर दिख जाएगा 101% with assurance with guarantee ओके चलिए थे penalty for non appearance in a case where a declaration has been made under section 82 subsection 4 of the CRPC pronouncing a person as a proclaimed offender is provided under the question थोड़ा सा घुमा के है थोड़ा सा ठीड़ा है मैं एक बार फिर से पढ़ता हो उसके बाद आपको इसको शेयर करता हूं अच्छे से समझ लेना कि बिसिकली यहां पर question में क्या है कि कोट ने क्या किया 82 के अंदर क्या करती है कोट मैं पहले आपको 82 दिखाता हूं कि अब जस्ट सेकेंड मैं आपको यहां पर पहले 82 पर लेखे चलता हूं 82 देखे अराम से 82 का portion जो है फर्स्ट वाला वह आप देखलो 32 का सबसेक्शन मन क्या बोलता है if any court has reason to believe whether after taking evidence or not that any person against whom a warrant has been issued by it has absconded or is counselling himself so that such warrant cannot be executed so section 82 बहुत crystal clear है अपने point पर और point बड़ा killer यह है कि कोई भी person जो की abscond कर रहा है क्यों abscond कर रहा है कैसे आपका रहा है क्योंकि warrant जारी किया गया warrant को execute होने नहीं दे रहा है तो वैसे condition में court क्या कर सकती है एक return proclamation जारी publish कर सकती है now अब इसी का जो subsection 4 है यहां पर कुछ specific sections बताये हैं जहां पर क्या किया pronounce him a proclaimed offender तो पहले proclaimed offender declare कर दिया अगर इसके बाभजूद नहीं आता है बंदा तो क्या होता है आई पीसी में एक section है उस section के अंदर उसको क्या किया जाता है penalty दे सकते है मतलब उसके अंदर book किया जा सकता है उस section के अंदर उसने एक offense commit कर दिया उस section का number पूछ रहा है वो section आपसे पूछा जा रहा कि कौन सा section है जिसके अंदर उसने अपराद commit किया है 82 का 4 तो अगर आप इसको जाओगे देखने के लिए crpc के first schedule से देखोगे भी कहीं से तो यहां पर यह आपको मिलेगा 174a connected portion है 174a यही provision अगर आप BNSS में भी देखोगे तो section 209 मिलेगा 209 और वहां पर देखोगे crpc में 174a रहता है ठीक है सेम provision है कुछ भी फर्क यहां पर नहीं है ठीक है तो जो penalty लगेगी यहां पर 174a यहां पर आप 209 लिख दो किसके लिए BNSS के लिए चलिए ठीक है तो आज के लिए अभी के लिए यही पर सकते हैं friends मिलते हैं फिर next session में सब तक के लिए थैंक यह वरी मुच पर